Welcome back clean news. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप यूपी के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज का लाइक एम 3000 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। 31 दिसंबर तक बंद रहेंगे आठवीं तक के स्कूल, कड़ाके की सर्दी के चलते बरेली के डीएम का आदेश। uttar pradesh में पड़ रही कड़ाके की सर्दी को देखते हुए बरेली के डीएम ने आठवीं तक के सभी स्कूल्स को 31 दिसंबर तक बंद रखने का आदेश दिया। डीएम के इस आदेश के आधार पर बीएसए विनय कुमार ने जिले में स्थित सभी बोर्ड के सरकारी और मान्यता प्राप्त स्कूल्स को बंद रखने की घोषणा कर दी। स्कूल्स की बंदी का यह आदेश बुधवार की सुबह छह बजे के आसपास जिले में व्हाट्सएप पर वायरल हुआ। तब तक काफी बच्चे स्कूल्स के लिए तैयार हो चुके थे। समय से जानकारी न हो पाने के चलते बड़ी संख्या में विद्यार्थी और शिक्षक स्कूल पर पहुंच गए। बाल स्वास्थ्य पोषण माह का हुआ शुभारंभ, 5.50 लाख बच्चों को दी जाएगी विटामिन ए की खुराक। जिले में 9 माह से 5 वर्ष तक के 5.50 लाख बच्चों को विटामिन ए की खुराक दी जाएगी। इसके लिए बाल स्वास्थ्य पोषण माह का बुधवार से आगाज हो गया। विधायक विमलेश पासवान और मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर आशुतोष कुमार दुबे ने कौड़ीराम प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से इसका शुभारंभ किया। जिला महिला अस्पताल के प्रमुख चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर नीना त्रिपाठी और जिला प्रतिरक्षण अधिकारी डॉक्टर नीरज कुमार पांडे ने जिला महिला अस्पताल में सत्र का उद्घाटन किया। CM yogi का वादा, 2022 तक यूपी के शहर के हर गांव तक पहुंचाएंगे साफ पानी। सोनभद्र में प्राकृतिक संसाधनों का भंडार होने के बावजूद ये इलाका हमेशा पिछड़ा रहा। इसका कारण सपा सरकार में माफियाओं का राज था, जिससे पानी तक के लिए यहाँ की महिलाएं प्यासी रह जाती थीं। जो जिला बिजली उत्पादन में नंबर 1 था वो हमेशा अंधेरे में रहता था, लेकिन हमारी सरकार के आते ही यहाँ की दशा और दिशा बदली है। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने कहा कि सोनभद्र और आसपास के जनपद में पेयजल का हमेशा संकट बना रहता था। अब हर घर में नल योजना लागू हो चुकी है। आपदा कृषि और कानून व्यवस्था को लेकर यूपी सरकार का बड़ा प्लान, CM yogi ने दिए योजना तैयार करने के निर्देश। यूपी के मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने प्रदेश में ड्रोन निर्माण इकाई की स्थापना के लिए अधिकारियों को ठोस कार्य योजना तैयार करने के निर्देश दिए। यूपी सरकार के एक प्रवक्ता ने बताया कि मुख्यमंत्री ने बुधवार को वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक में कहा कि आपदा राहत, कृषि और कानून व्यवस्था सहित विभिन्न क्षेत्रों में ड्रोन की महत्ता को देखते हुए प्रदेश में ड्रोन निर्माण इकाई की स्थापना के लिए ठोस कार्य योजना तैयार की जाए। यूपी में जल्द बनेंगे कम खर्च वाले मजबूत घर, CM yogi ने एलएचपी के अध्ययन के लिए बनाई विशेषज्ञों की टीम। टिकाऊ, मजबूत, सुविधाजनक और अपेक्षाकृत कम खर्च वाली आधुनिक आवास निर्माण प्रणाली एलएचपी की उपयोगिता को देखते हुए मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने इसका अध्ययन कराने के निर्देश दिए। बुधवार को एक उच्च स्तरीय बैठक में मुख्यमंत्री ने कहा कि बीती 1 जनवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लखनऊ सहित देश के 6 शहरों में लाइट हाउस प्रोजेक्ट की शुरुआत की थी। इसके तहत विभिन्न देशों की आधुनिकतम आवास निर्माण प्रणाली को लागू करते हुए बेहद कम खर्च में काफी तेजी से टिकाऊ और मजबूत मकान बनाए जा रहे हैं।
yogi के राज्य मंत्री का जनसंख्या वृद्धि पर नया नारा, हम दो हमारे तीन, वरना बूढ़ा होगा भारत देश। yogi सरकार में दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री सुनील भराला ने जनसंख्या बढ़ोतरी के लिए नया नारा दिया है। उनके इस नारे की चारों ओर चर्चा हो रही है। बता दें कि एक तरफ तो सरकार जनसंख्या नियंत्रण के लिए नया बिल लाने की तैयारी में है, वहीं दूसरी ओर इनके नेता और मंत्री ऐसे नारे देकर खुद ही सरकार के जनसंख्या नियंत्रण की कोशिश को पलीता लगा रहे हैं। बता दें कि श्रम कल्याण चेयरमैन और दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री सुनील भराला ने जिले में आयोजित एक कार्यक्रम में शामिल होने के बाद बड़ा बयान दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि हम दो और हमारे तीन, कुल मिलाकर पांच लोग होने चाहिए, नहीं तो हमारा देश भारत बूढ़ा हो जाएगा। अब गांव में बने मकानों पर बैंकों के माध्यम से मिल सकेगा लोन, इन मकानों का मिलेगा सरकारी दस्तावेज, जाने कैसे। बताते चले कि अभी तक गांव में किसी के भी पास उनके मकान के अपने कोई दस्तावेज नहीं होते थे। पीढ़ी दर पीढ़ी लोग अपने पूर्वजों की जमीन पर मकान बनाकर रहते थे, जिससे आए दिन गांव में संपत्ति विवाद को लेकर मारपीट तक की नौबत आ जाती थी। मामला शांत न होने पर दोनों पक्ष कोर्ट कचहरी का चक्कर लगाते थे, लेकिन अब खतौनी की तरह घरौनी मिलने से विवाद समाप्त होने के साथ साथ लोगों को सुविधा मिलेगी। गांव में बने मकान के कोई सरकारी दस्तावेज न होने के कारण बैंक इन मकानों पर लोन भी नहीं देते थे, लेकिन अब सरकारी दस्तावेज उपलब्ध हो जाने के बाद लोगों को बैंक के माध्यम से लोन लेने में सुविधा मिलेगी। सुमंगला योजना बनी यूपी की बेटियों के लिए मंगलकारी, दस लाख तिरानवे हजार बेटियों को मिली सहायता। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ की स्वर्णिम योजना कन्या सुमंगला बेटियों के लिए कारगर साबित हो रही है। अप्रैल 2019 से शुरू हुई इस योजना के तहत दस लाख तिरानवे हजार बेटियों को सीधा लाभ मिल रहा है। इस योजना से प्राइमरी, अपर प्राइमरी, माध्यमिक और उच्च शिक्षा की पढ़ाई करने वाली छात्राओं को लाभ मिल रहा है। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ के प्रयासों से कन्या सुमंगला योजना से महज छह माह में एक लाख एक हजार नई बालिकाओं को जोड़ा गया है। पश्चिमी यूपी में लुढ़का पारा दो दशमलव दो डिग्री दर्ज किया गया। मुजफ्फरनगर का तापमान। दिसंबर के महीने में हाड़ कपा देने वाली सर्दी पड़ने लगी है। कोहरे ने सब कुछ ढक कर रख दिया है। गर्म कपड़े पहनने के बाद भी सर्दी से निजात नहीं मिल पा रही, तो अब अलाव जलाकर ही ठंड से बचने के लिए सहारा लेना पड़ रहा है। कड़ाके की ठंड लोगों को बेहाल करने लगी है। अलीगढ़ में तापमान में एक डिग्री की वृद्धि के बावजूद ठिठुरन बरकरार है। बुधवार को सुबह से ही आसमान पर सूरज निकल आया। धूप से मौसम थोड़ा नरम रहा, लेकिन शीतलहर से लोग कांपते नजर आए। ऑक्सीजन उत्पादन में यूपी बन रहा आत्मनिर्भर, कोरोना के वक्त की गई प्लानिंग अब रंग ला रही। yogi आदित्यनाथ सरकार ने कहा है कि राज्य मेडिकल ऑक्सीजन के उत्पादन में आत्मनिर्भर बनने के लिए काम कर रहा है। राज्य में साढ़े पांच सौ से अधिक ऑक्सीजन संयंत्र चालू हो गए, जबकि अन्य दस के जल्द ही चालू होने की उम्मीद है। एक सरकारी प्रवक्ता ने कहा कि सरकार ने पांच सौ इकसठ ऑक्सीजन संयंत्रों को मंजूरी दी थी, जब अप्रैल और मई में दूसरी कोविड नाइन्टीन लहर के चरम पर चिकित्सा ऑक्सीजन की मांग तेजी से बढ़ी थी, ताकि ये सुनिश्चित हो सके कि एक और लहर के मामले में पर्याप्त आपूर्ति हो।
पश्चिमी यूपी से दिल्ली के बीच महँगा होगा सफ़र। पश्चिमी uttar pradesh से दिल्ली जाना अब महँगा होने वाला है। मेरठ दिल्ली एक्सप्रेसवे पर 25 दिसंबर से टोल टैक्स वसूला जाएगा। टोल की दरें पहले ही निर्धारित हो चुकी हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने मेरठ दिल्ली एक्सप्रेसवे पर सराय काले खां से मेरठ तक के लिए एक रुपए टोल निर्धारित किया है। तो वहीं इंदिरापुरम से मेरठ तक के लिए पचानवे रुपए टोल टैक्स देना होगा। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण से मिली जानकारी के अनुसार इस एक्सप्रेसवे पर दोपहिया और तिपहिया वाहनों के संचालन पर पूरी तरह से रोक रहेगी। श्रेष्ठ भारत और संकल्पित भारत की अवधारणा को मज़बूत कर रहे हैं हम। आत्मनिर्भर भारत का मतलब है कि इस सदी की महामारी के दौरान जिस भारत को पहले टीटीपी किट और सैनिटाइजर के लिए परेशान होना पड़ रहा था, आज वही भारत पीपीई किट और सैनिटाइजर दुनिया के कई देशों को सप्लाई कर रहा है। इसके साथ ही हम देश के लोगों के जीवन को बचाने का काम कर रहे हैं। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने अमृत महोत्सव के आयोजन में ये बातें कही। उन्होंने कहा कि अमृतकाल की ऊर्जा का उपयोग हम नए भारत को स्थापित करने के लिए कर सकते हैं। सोनभद्र पहुँचे CM yogi ने साधा विपक्ष पर निशाना, शहर को दी पाँच सौ तेरह करोड़ की सौगात। 2017 से पहले यूपी में माफिया और गैंगस्टर लोगों का शोषण करते थे, महिलाओं को सुरक्षित नहीं थी। भाजपा सरकार आने के बाद सभी माफिया और गैंगस्टर या तो जेल में हैं या फिर प्रदेश छोड़कर भाग गए। सोनभद्र पहुँचे CM yogi ने विपक्ष पर जमकर प्रहार किया। यूपी चुनाव से पहले भाजपा द्वारा निकाली गई जनविश्वास यात्रा के ज़रिए जनता का विश्वास जीतने सोनभद्र पहुँचे CM yogi ने अपने भाषणों की शुरुआत सरकार की योजनाओं का बखान करते हुए की। यूपी की नौ सीट्स को बचाने में बरकरार रहेगी भाजपा या विपक्षी करेंगे सेंधमारी, जानिए क्या कहते हैं ब्रज के समीकरण। यूपी विधानसभा के चुनाव में पिछली बार आगरा की सभी नौ सीट्स पर विजय पताका फहराने वाली भारतीय जनता पार्टी के लिए वर्ष 2022 के विधानसभा चुनाव की राह आसान नहीं रहने वाली। इस बार न केवल समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी उसके लिए बड़ी अवरोधक साबित होंगी, बल्कि कांग्रेस भी उसके वोट्स के प्रतिशत को कम करने में भूमिका निभाएगी। वर्ष 2017 के चुनाव में ऐतिहासिक जीत का बड़ा कारण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लहर होने और सपा, बसपा और कांग्रेस जैसे दलों के प्रति मतदाता की उदासीनता को माना गया था। omicron की चेतावनी का असर, होली पर भी दिल्ली मुंबई की ट्रेन खाली। आमतौर पर बुकिंग खुलते ही होली पर पैक होने वाली दिल्ली मुंबई की ट्रेन में इस बार अभी तक पर्याप्त सीटें खाली हैं। जानकार इसकी वजह omicron को लेकर चेतावनी मान रहे हैं। विशेषज्ञ फरवरी मार्च में omicron के पीक की चेतावनी दे रहे हैं। आमतौर पर छठ बीतने के बाद ही जहाँ होली के लिए यात्रा की तैयारी शुरू हो जाती है, घर आने के लिए बुकिंग खुलते ही होली के हफ़्ते दस दिन पहले से ही सीट्स फुल हो जाती थीं। लेकिन इस बार माहौल बदला है। कोविड की पहली लहर के दौरान कुछ दिन ट्रेन का संचालन ठप रहा। ट्रेन शुरू हुई तो करीब डेढ़ साल तक स्पेशल के रूप में संचालन हुआ। वाराणसी में सात जनवरी तक लगेगा देश भर के व्यंजनों का मेला। बनारस में देश भर के पकवानों का मेला सजेगा। खाद्य सुरक्षा और औषधि प्रशासन विभाग की ओर से सात जनवरी तक ईट राइट फ़ूड फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है। फ़ूड फेस्टिवल का आगाज़ बुधवार से हो चुका है। फ़ूड फेस्टिवल की theme eat safe, eat healthy, eat sustainable है। इसमें देश भर से मशहूर व्यंजन लगाए जाएँगे। साथ ही बनारसी पकवानों के भी स्टॉल लगेंगे। इसी थीम पर रंगोली, चित्रकला, भाषण, नारा लेखन प्रतियोगिता भी होगी।
सभी सीट्स पर चुनाव लड़ेगी आप। दो जनवरी को लखनऊ में केजरीवाल प्रदेशवासियों को देंगे ये गारंटी। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की आगामी दो जनवरी को लखनऊ में रैली आयोजित होगी। इसमें मेरठ ज़िले की सभी विधानसभाओं से हज़ारों की संख्या में कार्यकर्ता बस द्वारा महारैली में भाग लेंगे। जिलाध्यक्ष ने बताया, अरविंद केजरीवाल रैली में दो गारंटी प्रदेशवासियों को देंगे, जिसमें पहली गारंटी हर घर को 300 यूनिट बिजली फ्री, किसानों को सिंचाई के लिए निशुल्क बिजली, पुराने बकाया बिल माफ़ करना, सभी को 24 घंटे बिजली। दूसरी गारंटी uttar pradesh के सभी नौजवानों को पाँच हज़ार रुपए महीना बेरोजगारी भत्ता, हर साल दस लाख रोज़गार, सरकार बनते ही छह महीने में एक लाख रोज़गार। चकमा दे रहा कोरोना का वायरस, डॉक्टर्स को चिंता, कहीं omicron भी देना दे गच्चा। कोरोना वायरस के वेरिएंट में लगातार बदलाव हो रहा है। माना जा रहा है कि मौजूदा वेरिएंट एंटीजन और आरटीपीसीआर जाँच को गच्चा दे रहा है। ज्यादातर संदिग्ध संक्रमितों की रिपोर्ट नेगेटिव आ रही है। इसने विशेषज्ञों को चिंता में डाल दिया। विशेषज्ञ इस बात से भी चिंतित हैं कि अगर मौजूदा किट से जाँच हुई तो कहीं रूप बदल रहा omicron भी गच्चा देने में सफल न हो जाए। इससे संक्रमण के प्रसार का खतरा बना रहेगा। पहली व दूसरी लहर में 80 फ़ीसदी नमूनों में एंटीजन और आरटीपीसीआर जाँच में कोविड की तस्दीक होती थी। पीएनबी ग्राहकों के लिए बड़ी खबर, अगर आपके पास भी है डेबिट कार्ड तो फ्री में मिलेगा पूरे दो लाख का फ़ायदा। पंजाब नेशनल बैंक ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर लिखा है कि पीएनबी के साथ अपने रियल फंड को अनबॉक्स करें। PNB RuPay platinum debit card के ज़रिए आपको कई खास बेनिफिट्स मिलेंगे। ग्राहकों को मिलेगी free airport lodge, SS Amazon और स्विगी पर मिलेगा बीस फ़ीसदी तक का डिस्काउंट। दो लाख रुपए तक का मिलेगा free accidental insurance, exclusive merchant offers, twenty four seven concierge services. सरसों तेल की कीमत में रिकॉर्ड तोड़ गिरावट। एक तो कोरोना वायरस संक्रमण की मार, दूसरी महँगाई ने लोगों की कमर तोड़ रखी है, जिससे घर का आर्थिक बजट डगमगा गया। पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस के साथ खाद्य पदार्थों की कीमतें आसमान पर हैं। टमाटर, दाल व खाने के तेल की बढ़ती कीमतों ने रसोई का बजट व थाली का स्वाद बिगाड़ दिया। ऐसे में अगर आप सरसों तेल के खरीदार हैं तो ये खबर आपके बड़े काम की है। इस बीच सरसों की कीमत में कुछ गिरावट देखने को मिली है। नई कीमत के अनुसार सरसों का तेल 160 से 170 रुपए प्रति किलो के बीच बेचा जा रहा है। कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर, नए साल में घटेगी सैलरी, ग्रेच्युटी पीएफ में होगा इजाफा। देश के सरकारी कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है, नए साल में न्यूज वेज कोड लागू किया जा सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारियों को महँगाई भत्ते की सौगात देने के बाद अब मोदी सरकार नए साल में नया श्रम कानून लागू कर सकती है। तेरह राज्यों ने इन कानून के मसौदे नियमों को भी तैयार कर लिया है। इसके तहत टेक होम सैलरी घटेगी, पीएफ बढ़ेगा और छुट्टियों का स्ट्रक्चर भी बदल जाएगा। आरबीआई ने इस बैंक को दी बड़ी ज़िम्मेदारी, आम लोगों को मिलेंगे ये फ़ायदे। आरबीआई ने सीएसबी बैंक को केंद्र और राज्य सरकारों के सामान्य बैंकिंग कामकाज करने के लिए एजेंसी बैंक की लिस्ट में डाल दिया है। एजेंसी बैंक की लिस्ट में आने से सीएसबी बैंक केंद्र सरकार और राज्य सरकार के सामान्य बैंकिंग के काम कर सकेगा। आरबीआई के एजेंसी बैंक के तौर पर सीएसबी बैंक को टैक्स कलेक्शन, पेमेंट, स्टाम्प शुल्क कलेक्शन जैसे केंद्र और राज्य सरकार के सरकारी बैंक वाले काम कर सकेगा।
लोगों को मिलेगी राहत, फिर बढ़ सकती है इनकम टैक्स रिटर्न फ़ाइल करने की अंतिम तिथि। आयकर रिटर्न भरने की आखिरी तारीख नज़दीक आ रही है। वहीं कुछ विशेषज्ञ का मानना है कि इनकम टैक्स रिटर्न की अंतिम तारीख एक बार फिर से बढ़ सकती है। इससे पहले इसे दो बार और बढ़ाया जा चुका है। सबसे पहले इसे 31 जुलाई से 30 सितंबर तक किया गया था और फिर इसे 31 दिसंबर कर दिया गया। कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि omicron के मामले लगातार बढ़ रहे हैं, इस कारण टैक्स रिटर्न दाखिल करने की अंतिम तिथि एक बार फिर से बढ़ाई जा सकती है। पहले भर्ती निकलते ही शुरू होती थी वसूली की तैयारी, अब सीधे मिलती है नौकरी, yogi आदित्यनाथ। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने कहा कि पहले की सरकार में नौकरियाँ निकलते ही वसूली करने के लिए निकल पड़ते थे, अब की सरकार में सीधे नौकरी मिलती है। अब जनता का इशारा समझते ही डबल इंजन की सरकार विकास के लिए निकल पड़ती है। जन विश्वास यात्रा में जगह जगह स्वागत के लिए उमड़ रहा जनसैलाब पिछली सरकारों की अराजकता का जवाब है। सोनभद्र प्राकृतिक सुविधाओं से प्रदेश में सबसे ज़्यादा समृद्ध है, लेकिन पिछली सरकारों में भू माफिया, खनिज माफिया और अन्य माफियाओं ने इसे लूटा है। तेईस जनवरी 2022 को आयोजित होगी यूपीटीईटी की परीक्षा, नोटिफिकेशन जारी। यूपीटीईटी परीक्षा का आयोजन 23 जनवरी 2022 को किया जाएगा। इसी के साथ दिसंबर में उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा कराने की अटकलें भी समाप्त हो चुकी हैं। पेपर लीक के कारण 28 नवंबर को यूपीटीईटी परीक्षा स्थगित कर दी गई। सरकार ने एक महीने में परीक्षा कराने की बात कही थी। प्रथम पाली में सुबह दस से साढ़े बारह के बीच प्राथमिक स्तर की परीक्षा होगी। दोपहर ढाई से पांच बजे पाली में उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा होगी। आपको बता दें कि पेपर लीक होने के चलते यूपीटीईटी परीक्षा निरस्त कर दी गई थी।
हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। यदि आपने अभी तक Clean News UP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।